Hello friends, welcome to my channel Sheela's kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कोकोनट लड्डू और देख सकते हैं कितने बढ़िया बढ़िया लड्डू बनाकर हमने रखा हुआ है, बिल्कुल मार्केट के जैसे। बहुत इजी है, बहुत आसान है और बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए देखिए, हमने यहाँ पर एक पैन लिया है और पैन में हम चीनी डालेंगे। चीनी के मैं पहले तगाड़ बना के रेडी कर लूँगी, उसके बाद हम लड्डू बनाएंगे। तो देखिए, तगाड़ इस तरह से हम बनाएंगे और तगाड़ बनाने में बिल्कुल झंझट नहीं है, बहुत ही इजी है। तो मैं देखिए यहाँ पर चीनी के अंदर थोड़ा सा पानी डाली हूँ। आप पानी नहीं भी डालेंगे तो भी तगाड़ बन के रेडी हो जाएगा, लेकिन मैंने थोड़ा सा पानी डाल लिया है। और इसी तरह से चलाते रहेंगे और गैस को मीडियम टू हाई पे रखेंगे। और जब ये पूरा पिघल जाएगा, पिघलेगा नहीं, ये भूरा बनने लगेगा, अपने आप में चिपकने लगेगा और कड़क सा होने लगेगा। तो देखिए इस तरह से कड़क सा होने लगा है और ये रेडी हो गया है। चीनी को नहीं पकाना है, नहीं तो ये और भी मेल्ट होकर पूरा ये पिघल जाएगी।
थोड़ा सा और चलाएंगे और इस स्टेज पे हम गैस को बंद कर देंगे। ये पूरा रेडी हो चुका है।
तो इसी स्टेज पे हम गैस को बंद कर लेंगे और इसे ठंडा करके मिक्सर जार में पीस के रेडी कर लेंगे।
अब इसको हम ठंडा करके मिक्सर जार में पीस करके पूरा रेडी कर लेंगे। इसको साइड में रखेंगे और यहाँ पर अब हम कोकोनट को।
इसे पीस के रेडी करूँगी और भूनेंगे, यानी कि थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। तो देखिए इस कटोरी से मैं मेजरमेंट लेती हूँ। आप कप, गिलास जो भी है उससे कोई भी एक बर्तन आप सेट कर लें और उसे मेजरमेंट ले लें। तो दो कटोरी हमने यहाँ पर नारियल बुरादा ले लिया है और उसको रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पर गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम करेंगे, मतलब कम करेंगे और इसको लगातार चलाते हुए रोस्ट करेंगे। बहुत ही जल्दी ये जलने लगता है, तो इसलिए मीडियम फ्लेम पे गैस के रखोंगे, रखेंगे और इसको रोस्ट कर लेंगे। ये रोस्ट हो चुका है। अब इससे ज़्यादा हमें रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं होती है, थोड़ा सा रोस्ट करने से इसका टेस्ट अच्छा आता है। अब हम यहाँ पर डालेंगे इसके अंदर दूध। तो मैं इस कटोरी से दो कटोरी दूध डालूंगी और दो बार करके मैं डालूंगी चलाते हुए। आप चाहें तो साथ में भी दो कटोरी डाल सकते हैं, क्योंकि हमें इसे दूध में ही पकाना है। तो आप दो से तीन कटोरी भी ले सकते हैं, लेकिन उसको जलाने में आपको काफ़ी टाइम लगेगा। तो आप चाहें तो दूध को पहले से भी इसको मावा बनाकर भी बना सकते हैं। मैंने मावा वाला कोकोनट के लड्डू शॉर्ट्स वीडियो में बना करके डाल दिया है, आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे। और इसको देखिए दो कटोरी हमने दूध डाल दिया है। अब इसको इस तरह से चलाते हुए हमें देर तक पकाना है। देखिए तब तक हमें इसे पकाना है जब तक कि कोकोनट के अंदर से ये दूध पूरा सूख ना जाए और कोकोनट बिल्कुल भरभरा ना हो जाए। तो मैं यहाँ पर स्पैचुला चेंज कर रही हूँ। ये सिलिकॉन वाला है तो ये बहुत इजी होता है, अच्छा रहता है हाथ में पकड़ने में। और वुडन का जो होता है थोड़ा चुभने सर का लगता है, आदत पड़ गई है फ्रेंड्स। तो इसे मैं अब चला रही हूँ, बहुत इजी होता है इसे चलाना।
तो इसी तरह से मैं देर तक इसको पकाऊँगी और देख सकते हैं पहले से काफ़ी हद तक दूध सूख गया है और ये थोड़ा सा भरभरा हो गया है। अभी काफ़ी देर तक हमें इसको पकाना है और और भी भरभरा हो चुका है। फ्रेंड्स देख सकते हैं आप। तो इस तरह से हमें इसको पका के रेडी कर लेना है। ये रेडी हो गया है। गैस को ऑफ़ कर लेती हूँ और दूसरे बर्तन में मैंने यहाँ पर ट्रांसफ़र कर लिया है। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल रही हूँ और यहाँ पर चीनी का तगार डाल लेंगे। तो थोड़ा सा जब कोकोनट गर्म रहेगा तभी हमें ये सारे प्रोसेस करना है, बिल्कुल ठंडा नहीं करना है। तभी थोड़ा गर्म ही है, इसलिए मैं चम्मच से चला रही हूँ और इसको मिक्स कर रही हूँ। तो बिल्कुल ठंडा नहीं करना है, थोड़ा सा गर्म रहना चाहिए कोकोनट। और हम गैस के ऊपर नहीं डालेंगे चीनी, नहीं तो वो पानी निकलने लगता है। और इसके अंदर अपना ही ऑयल होता है कोकोनट के अंदर तो काफ़ी ये मतलब मॉइस्चर जैसा रहता ही है और दूध में हमने पका लिया है। तो देखिए इस तरह से हो गया है। अब हमें इसको क्या करना है, हाथों से मिक्स करके इसका लड्डू का शेप दे देंगे। तो बहुत काफ़ी इजी है और बहुत आसान है और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। दूध में पकाने की वजह से काफ़ी और भी ये टेस्टी हो जाता है। तो देखिए इस तरह से आप बड़ा छोटा जैसा चाहें वैसा लड्डू बना करके रेडी कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने लड्डू बना करके इसे रेडी कर लिया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कोकोनट पाउडर यानी कि नारियल के बुरादे के अंदर इसे हमें कोट कर लेना है। तो इस तरह से कोट कर लेंगे नारियल के बुरादे में तो और भी ये देखने में अच्छा लगता है, काफ़ी बढ़िया लगता है, मार्केट जैसा लगता है। तो इसी तरह से मैं सारा बना करके यहाँ पर रेडी कर ली हूँ और आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कभी भी जब भी आपका मन करे नारियल का लड्डू बनाने का तो इस तरह से फटाफट आप नारियल का लड्डू बना करके रेडी कर सकते हैं। बहुत आसान है, बहुत ईजी है और कभी भी आप बना सकते हैं, इसमें सोचने वाली कोई बात ही नहीं है। और मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कि बिल्कुल टूटते नहीं, बिगड़ते नहीं हैं और बहुत ही बढ़िया बन के ये रेडी हो जाते हैं। तो देख सकती हैं फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और फिर मैं मिलूँगी आपसे इसी तरह के और भी नई नई की वीडियो के साथ। Thanks for watching.